हेलो किड्स, आज हम सीखेंगे सभी वर्णों से बनने वाले आ की मात्रा वाले शब्द। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले क्या आता है? क। क पर आ की मात्रा लगी तो क्या बना? का। ठीक है। फिर क्या आता है? ख। ख पर आ की मात्रा लगी तो क्या बना? ख आ खा। ठीक है। फिर क्या आएगा? ग। ग पर आ की मात्रा लगी तो क्या बनेगा? ग आ गा। ठीक है। फिर आता है घ। घ पे आ की मात्रा लगी तो क्या बना? घा। ठीक है। ऐसे ही हम हर वर्णों पर आ की मात्रा लगा के शब्द बनाएंगे। चलिए, क प्लस आ is equal to का। इस का से बनेगा कागज। फिर आता है ख। ख पे आ की मात्रा लगी तो क्या बनेगा? खा। और खा से होगा खाना, खाना। फिर आता है ग। ग पर आ की मात्रा लगी तो बनेगा गा, और गा से होगा गाजर। फिर आता है घ। घ पे आ की मात्रा लगी तो बनेगा घा, और घा से होगा घास। फिर आएगा च। च पे आ की मात्रा लगी तो बना चा, और चा से होगा चार यानी फोर। ठीक है। क पे आ की मात्रा लगी तो बना का और कागज। ख पे आ की मात्रा लगी तो बना खा और खाना। ग पे आ की मात्रा लगी तो बना गा और गाजर। घ पे आ की मात्रा लगी तो बना घा और उससे बना घास। च पे आ की मात्रा लगी तो बना चा और उससे बना चार। फिर आता है छ। छ पर आ की मात्रा लगी तो बना छा, और छा से होगा क्या? छाता।
फिर आएगा ज। ज पे आ की मात्रा लगी तो बना जा और ज, जा से जाला, मकड़े का जाला। फिर आता है झ और झ पर आ की मात्रा लगी तो बना झा और झा से होगा झाड़ी। फिर आता है ट। ट पे आ की मात्रा लगी तो बना टा और टा से बनेगा टापू। फिर आता है ठ। ठ पे आ की मात्रा लगी तो बना ठा और ठ से हुआ, ठा से हुआ ठाठ। फिर आता है ड। ड पे आ की मात्रा लगी तो बना डा, डा से होगा डामर। फिर आता है ढ। ढ पे आ की मात्रा लगी तो बना ढा और ढा से होगा ढाल। फिर आता है त। त पे आ की मात्रा लगी तो बना ता, ता से होगा ताला। फिर आता है थ। थ पे आ की मात्रा लगी तो बना था और था से हुआ थाली। फिर आता है द। द पे आ की मात्रा लगी तो बना दा, दा से होगा दान। फिर आता है ध। ध पे आ की मात्रा लगी तो बना धा, धा से बना धान। फिर आता है न। न पे आ की मात्रा लगी तो बना ना और ना से बना नाक। फिर आता है प। प पे आ की मात्रा लगी तो बना पा और पा से बना पानी। फिर आता है फ। फ पे आ की मात्रा लगी तो बना फा, फा से बनेगा फाग। फिर आता है ब। ब पे आ की मात्रा लगी तो बना बा और बा से बनेगा बाग। फिर आता है भ। भ पे आ की मात्रा लगी तो बनेगा भा और भा से क्या होता है? भालू।
फिर आता है म। म पे आ की मात्रा लगी तो बना माँ, माँ से बना माला। फिर आता है य। य पे आ की मात्रा तो बना या, या से होगा यात्रा। फिर आया र। र पे आ की मात्रा तो बना रा, रा से रात। फिर आया ल। ल पे आ की मात्रा तो बना ला, ला से होगा लाल। फिर आया व। व पे आ की मात्रा तो बना वा, और वा से होगा वायुयान यानी कि एरोप्लेन। फिर आएगा श। श पे आ की मात्रा तो बनी शा, और शा से होगा शाखा। फिर आया श। श पे आ की मात्रा तो शा। फिर होगा स। स पे आ की मात्रा तो बना सा, और सा से होगा सावन। फिर आया ह। ह पे आ की मात्रा तो बनेगा हा, और हा से हाथी दादा। फिर आया श। श पे आ की मात्रा तो शा, और इससे बनेगा शार। फिर आया त्र। त्र पे आ की मात्रा तो बना त्रा, और इससे बनेगा त्राही। फिर आया ज्ञ। ज्ञ पे आ की मात्रा तो बना ज्ञा, और ज्ञा से बनेगा ज्ञान। तो अब आप सीख गए हैं सभी वर्णों के आ की मात्रा लगाना। Okay, great. Now let's practice one question. Now read the sentence. म द न मदन, ब पे आ की मात्रा बा, ज पे आ की मात्रा जा, बाजार। मदन बाजार, और ज पे आ की मात्रा जा, मदन बाजार जा। अ प, न पे आ की मात्रा अप ना, प पे आ की मात्रा पा और ठ पाठ, य पे आ की मात्रा या और द याद, कर कर, अपना पाठ याद कर।
मदन बाजार जा, अपना पाठ याद कर। न पे आ की मात्रा ना, ट क टक नाटक, म त मत, क र कर, नाटक मत कर। ट म पे आ की मात्रा मा, ट र टर, टमाटर। ख पे आ की मात्रा खा, टमाटर खा। नाटक मत कर, टमाटर खा। ब ल बल, व पे आ की मात्रा वा और न बलवान, ब न बन, बलवान बन। मदन बाजार जा, अपना पाठ याद कर, नाटक मत कर, टमाटर खा, बलवान बन। वेरी गुड अब आ की मात्रा वाले शब्द आपको प्रैक्टिस करने हैं। Okay now see you again tomorrow. Tata bye bye, take care.